कारकिल एक वर्ल्ड क्लास कंपनी है और हमारी कोशिश रहती है कि हम अपने किसान भाईयों को वर्ल्ड लेवल की जो टेकनोलोजी है वो हम दे सके हमारे पास कच्छी वेटरिनेरी की टीम है टेकनिकल स्टाफ की टीम है जो फार्मर के फारम पे जाके उनको एजुकेशन देत किसानवाई वेनु का स्वागत है हम आया है किसान मेला लुद्याना में और अभी हम है कारगिल की स्टाल पे जो कैटल फीड में एक जना माना नाम है तो अभी हम बात करेंगे डाक्टर प्रमोट से जो कंपनी के के न्यूट्रिशनिस्ट है और आज का मारा विशे रहेगा सुपर काफ प्रोड़क्त के बारे में और ट्रीशन के बारे में नमस्कार सहस्तिकाल अपने लाश्ट वन एयर में अमने दो प्रोडेक्ट लांच किया एक अपने स्पिसल काफ के लिए कि काप की के वह तो टाइम है रिकुलावर्मेंट भड़ गया past us ऺाट लिएक एक उनका बड़िवेट चाहिए के टाइमटो टाइम नंका बड़िवेट ज्यादा हो जितने हमने डेरी फार्मर वाह प्रोकस कर रहे है तो ब्रीड के साइसा उन साथ उनका चाहीं कि ऐसाया एक किलो बोड़िवेट पर तो हमने ज्यादा से ज्यादा काम किया आपका इम्मुनिटी पे यह काम किया सार आपने दो प्रोड़क्त है अगर डीटेल वाइज बात करें तो सबसे ज्यादा जरूरी अगर बात करें ट्रांजीशन के प्लस के कि हमको जब लास्ट के 2-month कावीं को बचते हैं तब से के बाल पसु के बहुत सारा चीजे रिक्वाइर्मेंट होती है तो उसके लिए हम तैयारी करते हैं तो उसकी डोज हम रखे एराउंड तीन से साड़े तीन किलो की डोज रखे पसु का न्यूट्रीशन उसमें बैलेंस रख सकते हैं तब क्या होता है पसु का इंटेक तूट जाता है बहुत जादा ऑट यह प्रॉडक्ट में सबसे ज्यादा जो क्वाल्टी है कि पसु का इंटेक तूटने नहीं देता हम ज्यादा सज्जादा इसका फाइबर डिजेसन अच्छा है इसमें इंटेक का बहुत अच्छा होगा और साथ-साथ फीटबैक है कि पसु की जो काविंग है वह बहुत इजी हुई है इनदे केस कभी कभी क्या होता है हमारे किसान भाइजों को फोन आता है कि आरोपी की प्रॉबलम आ गई पर इस प्रोडक्ट जो भी डाले है उसमें हमें आरोपी के केस बहुत कम से कम मिले हैं और जो सबसे बड़ा इसका रिजल्ट है कि यह अपना एक ऐसे प्रोड़क्ट है जो गुरूपिंग वगारा नहीं करते तो उसमें से यह होता है कि आपका अमन आपका जब लास्ट के होते हैं अपका थर्टी डेल तो इसकी डोर साड़े चार किलो कम से कम डाल सकते बड़िया तयार हो जाता है ऐडर लेवा अग्यरा क्यों होता है काफी अच्छा बन जाता है जिससे हमारा प्र्टू का जब आपका जब आपका काबिंग में आएगा दूद के बाद उसमें क्या होता मिल्क प्रोडक़्र उसका काफी बढ़ता हम ने यस में लिखे भी है जब हमारा पीक मिल्क प्रोडक्शन है वो 60 डे से लेके 120 दिन है चार से पांच लीटर का योरज भी एक पसु में ज्यादा मिला है जो नौर्मॉल प्रोडक्ट से हमारे हैं तो यह चीजें के तीन वापके क्वाल्टियां है और साथ में सुने के बाद भी इ को बताई है कि हमारे पास पहले भी प्रोड़क्ट था काफ स्टार्टर प्रीमियम से टाइम के इसाब से लोगों के डिमांड बढ़ गई तो क्या होता पहले हम साथ सो आठ सो ग्राम बोडी बेट पर देते थे पर कस्टमर को नीड होती है इंदा के स्टीन मंत में 120 किलो य जैसे यह देख सकते हैं सारा सर आपका यह लाश्ट यह हमने एक अपडेट और साथ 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 सारा मनेजमेंट भी दे रहे कि कैसे हम फार्मर को इंदे किस काप को तयार करना है मतलब जीरो डे से लेके आपका सारा आपका 90 डेज का प्रोसेस है तो इस चार्ट को भी आप सकते हैं अगर कि सबसे ज्यादा क्योंकि काप के लिए जरूरी होता है प्रोडेक्ट के खाने के साथ साथ उसका मनेजमेंट तो इसका क्या होगा डैरिया नहीं लगेगा बेट अच्छा आएगा और उसका साथ में आपका बेनीपीट अच्छी रहेगी तो नेचरल ली और बेटर होती है तो यससे सबसे बेडिफिट जिसका है और सबसे बड़ी बात करें साथ कि एन सुपर काफ के साथ साथ मिल्क फॉर्टी फायर इंडिया के यसे अपने अपने 25 ग्राम है दूद के साथ ही देना है जैसे ब्रीड बढ़ रही है पंजाब के आप देखी रह ल्क उल्ट्रफ। 25 काम करती हैं और हमारी कोईशिश रहती है के हम अपने किसानीज को वड्वड लेवल टेक्नुलोजी जाक Prior वह मैं हमारे पास निए टेकनिक्निकल स्टाफ की टीम फार्म के जाके उनको एजुकेशन देते हैं और उनकी जो मुख फारम की जो समस्याइं हैं ब्रीडिंग की जो समस्याइं हैं डाइट की जो समस्याइं उनका समाधान हम फार्मर के पॉइंट पे करते हैं फार्मर का विश्वासा कार्गिल पे कि यह एक ऐसी कंपनी है जो फार्मर के मुख सबसे ज्यादा काम करते हैं हमारा जितना भी फोकस है कि फार्मर को छोटी से छोटी से लेके साइलेज टेस्टिं से लेके उसके इनिमल बॉड़ी बेट की रिक्वार्मेंट के हिसाब से जो न्यूटिशन डाइट है वह प्रोवाइड करना यह सारी का सारी अपने टेकनिकल डॉक्टर है साथ में डी अफसी भी है और यह सारे चीज जो है फार्मर पे ज्यादा फोकस करते हैं अगर कोई भी कस्टिमर को प्रॉब्लम है या कोई भी क्वेरी है तो आप इसमें कॉल कर सकते 9592949800 यह सार अपना हेल्प लाइन नंबर है कार्गिल का थैंक्यू सार तो दन्यवाद